Super 10 series में आज हम लोग verb को कवर करने वाले हैं। ऑलरेडी तीन चीज़ें कवर हो चुकी हैं। Super 10 series के अंदर हम लोगों ने parts of speech के अंदर सबसे पहले नाउन को कवर किया था, फिर प्रोनाउन को कवर किया और एडजेक्टिव भी कवर हो चुका है। तो इन चीज़ों को आपको देखना है तो जस्ट यूट्यूब पे जाना है और noun by Anjan Sharma, pronoun by Anjan Sharma, adjective by Anjan Sharma करके सर्च करके आ जाएगा। अगर आप दूसरे तरीके से जाना चाहते हैं तो आप Anjan Sharma चैनल पे जाइए, Anjan Sharma यूट्यूब पे सर्च कीजिए, वहाँ पे मेरा चैनल आएगा। वहाँ पे आप सिर्फ प्ले लिस्ट सेक्शन में जाइए, प्ले लिस्ट सेक्शन में आपको बहुत से प्ले लिस्ट मिलेंगे। वहाँ पे सबसे आप देखिएगा, वहाँ पे होगा ऊपर में ही सबसे पहले Super 10 series, तो उस Super 10 series में वो वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। चलिए हम लोग आज का चौथा जो हम लोग का है verb, उसको कवर करते हैं। तो ये verb होता क्या है? Verb मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों, verb उन एक्शन वर्ड को कहते हैं, उन जो एक्शन किसी के, किसी चीज़ के होने के बारे में बताते हैं, किसी चीज़ के काम के बारे में बताते हैं कि काम है वो कैसा है, मतलब वो काम की, काम के बारे में बता रहे हैं कि वो काम, जो काम है वही आपका एक्शन वर्ड हो गया। जैसे कि अब बता रहा हूँ मैं, a word that tells और asset about an action, एक ऐसा वर्ड जो कि बताता है किसी एक्शन के बारे में, मतलब किसी स्टेट के बारे में, या किसी ऑकरेंस, किसी चीज़ के होने के बारे में। जैसे कि रन, रन मतलब होता है दौड़ना, स्कोल्डेड मतलब डांटना, स्पीक मतलब बोलना और लाफ मतलब हंसना। एक एग्जांपल देखते हैं, the boy laugh loudly. तो यहाँ पे the boy है वो नाउन है, लाफ्स है वो आपका verb है, और जो लाउडली है वो आपका एडवर्ब है। तो यहाँ पे आप चीज़ों को देख रहे हैं कि लाफ्स जो है वो verb है। अब एक चीज़ समझिए कि verb के दो टाइप होते हैं, ट्रांजिटिव एंड इंट्रांजिटिव। अब ये डिफरेंस क्या है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव में? छोटा सा डिफरेंस है। जो Transitive verb होते हैं उनके पास verb के बाद आपके ऑब्जेक्ट होते हैं, और जो intransitive verb होते हैं उनके बाद ऑब्जेक्ट के बाद verb नहीं होता। देखिए समझिए इन चीज़ों को। अब Transitive verb को अच्छे से समझ लेते हैं। A word that express action is received by an object. एक वैसा शब्द जो कि किसी एक्शन के बारे में बताता है जो कि किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा होता है, एक्सप्रेस किया जाता है। जैसे कि ही स्पोक the truth, उसने सच बोला। The horse kick the man, जो घोड़ा था उसने आदमी को लात मारी थी। अब देखिए यहाँ पे जो किक्ड हो गया, स्पोक हो गया, ये आपका Transitive verb हो गया। और इसके बाद देखिए the truth हो गया, वो ऑब्जेक्ट हो गया, the man है ये भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो गया। लेकिन अभी यहाँ पे intransitive verb. अब intransitive verb क्या था, मैंने बोला था ना, वैसा, वैसा शब्द जो कि किसी एक्शन को बताए लेकिन उसके पास verb के बाद जब आप ऑब्जेक्ट को देखेंगे तो वहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं होगा। जैसे कि a word that express action, एक ऐसा शब्द जो किसी एक्शन को बताए but do not have an object, उसके पास कोई ऑब्जेक्ट ना हो। जैसे कि ही स्पोक हॉटली। अब देखिए यहाँ पे द हॉर्स नेवर किक्स, तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि जो घोड़ा है वो कभी लात नहीं मारता है। आपको ये तो पता चल रहा है कि लात नहीं मारता है, यानी किक्स जो हो गया आपका verb है, लेकिन यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है। तो होपफुली आप चीज़ों को समझ पाए होंगे कि verb क्या होता है, Transitive verb और intransitive verb में डिफरेंसेस क्या हैं, और यही चीज़ें हैं। Verb में कुछ ज़्यादा है नहीं, verb में ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव और action verb, एक्शन वर्ड को हम लोग verb कहते हैं। तो चीज़ों को समझिए और ये Super 10 series को ज़रूर देखिए। आपको बस 10 मिनट देना है, 10 मिनट में देखिए मैं ये नहीं चाहता कि कुछ भी करो यार, नॉलेज लो। आज के ज़माने में स्किल बहुत ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आपके पास स्किल होगा उतना ज़्यादा आप पैसा कमाएंगे, उतना ज़्यादा आप टारगेट, अपने टारगेट को अचीव करेंगे और अपना दुनिया में नेम फेम जो भी आप, जो भी आपके ड्रीम्स है उसको अचीव कर पाएंगे। तो चीज़ों को यूटिलाइज़ कीजिए और बस पढ़िए, मन लगा के पढ़िए, अपने सपने को पूरा कीजिए। बस यही, यही आप से आप सबके लिए दुआ करता हूँ दोस्त, और हम, मैं आप सबके लिए हमेशा हूँ और चीज़ें आती रहेंगी आप लोगों के लिए हमेशा, और बिना किसी कॉस्ट पे ये चीज़ फिक्स है। और जो भी चीज़ें होंगी मैं ये चीज़ बोलूँगा, कोई भी जो भी चीज़ मैं आपको लाऊंगा वो अच्छी ही चीज़ होंगी। चलिए, thank you, all the best for your life.